मार्गं सत्यं जीवन येशु, प्रियतम येशु, अनुपम येशु। मार्गं सत्यं जीवन येशु, प्रियतम येशु, अनुपम येशु।
सबको जय यीशु की। aaj ki roti कार्यक्रम के द्वारा जीवन ईश्वर के जीवंत वचनों को सुनने के लिए मैं आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। भाइयों बहनों, आज के दिन में प्रभु अपने वचनों के द्वारा हम सबों से बताता है कि हम पूर्ण बने। पूर्ण बने, इसका मतलब यह है मेरे अंदर, आपके अंदर पूर्णता नहीं है, अधूरापन है। वो अधूरापन कैसे आती है? जब हम अपने दुश्मनों से प्यार नहीं करते, उनसे नफरत करते, उनसे ईर्ष्या करते, उनसे बदले की भावना रखते, जलन की भावनाएँ रखते, जो हमें सताते हैं, परेशान करते हैं, उनके लिए हम भी सताने का मौका ढूंढते हैं, उन्हें उनके लिए प्रार्थना नहीं करते, तब हमारा जीवन अधूरापन में रहता है। एक एक गलती उतना ही अधूरापन बढ़ता जाएगा। अगर हम देखें इस प्रकार से हमारे अंदर कितना कुछ अधूरापन है, एक एक पाप, एक एक गलती, एक एक गुनाह, अगर हम बड़े सीरियसली इस बात को, अ, मनन चिंतन करें, नोट डाउन करें, तो लगता है हमारे अंदर कितना कुछ अधूरापन है। प्रभु जो पूर्ण है, वो प्रभु चाहता है कि हम उसके बच्चे, उसके बेटे बेटियाँ उस पूर्णता में आगे बढ़ने का प्रयास निरंतर करते रहें। पूर्णता में आगे बढ़ने के लिए हमें प्रभु ने जैसे कहा है वैसे करना होगा, वैसे जीना होगा। अगर प्रभु ने कहा अपने दुश्मनों से प्यार करो, प्यार करना होगा। अगर प्रभु ने कहा जो तुमको सताते हैं, तुम पर अत्याचार करते हैं, तुम्हारे विरुद्ध तरह तरह के झूठे आरोप लगाते हैं, बातें फैलाते हैं, उन्हें माफ़ करना है तो माफ़ करना होगा। उनके लिए प्रार्थना करना है तो प्रार्थना करना होगा। तब हम पूर्णता में, पूर्णता की ओर आगे बढ़ते हैं। और ये जीवन है प्रभु का जीवन, ये जीवन है ईसाई जीवन। किसी ने भी ऐसी शिक्षा नहीं दी प्रभु यीशु से पहले कि दुश्मनों को प्यार, अ, माफ़ करो, जो सताते हैं उनके लिए प्रार्थना करो, जिसने तुम-, तुम्हारे खिलाफ गलती की है, तुम्हारा नाम खराब किया, उनको माफ़ी दो। किसी ने नहीं सिखाया। ये अनोखी शिक्षा है, प्रभु यीशु की अनोखी शिक्षा। और हम सभी अनोखे लोग हैं। अनोखे इसलिए हैं कि हम सभी दूसरे लोगों के बराबर नहीं हैं। हम सबों को प्रभु ने चुना है। कैसे चुना है? जैसे कि आज के पहले पार्ट में हम सुनेंगे, अपनी प्रजा के रूप में। हम प्रभु की प्रजा हैं, प्रभु के संतान हैं, उस ईश्वर के संतान हैं जो ईश्वर सबसे प्यार करता है, भले और बुरे दोनों से बराबर प्यार करता है, धर्मी अधर्मी दोनों पर सूर्य उगाता है, पानी बरसाता है। हम उस ईश्वर के संतान हैं। इसलिए हमें उसके बच्चों को चाहिए कि हम अपने पिता जैसे आचरण करते हुए पूर्णता की ओर, पवित्रता की ओर हम निरंतर आगे बढ़ें। यह संदेश है आज के पाठ के द्वारा। इसलिए आइए हम आज के पाठों को सुनें और आज के पाठों के अनुसार जीवन व्यतीत करने का विशेष कृपा, शक्ति, सामर्थ्य मांगें। आज का पहला पाठ लिया गया है विधि विवरण ग्रंथ अध्याय बा-, 26 पद संख्या 16 से 19 तक। मूसा ने लोगों से कहा, आज तुम्हारा प्रभु ईश्वर इन नियमों तथा आज्ञाओं का पालन करने का आदेश दे रहा है। तुम इन पर चलते रहोगे और सारे हृदय और सारी आत्मा से इनका पालन करते रहोगे। आज तुम्हें प्रभु से यह आश्वासन मिला कि वह तुम्हारा अपना ईश्वर होगा, बशर्ते तुम उसके मार्ग पर चलो, उसके नियमों, आदेशों तथा आज्ञाओं का पालन करो और उसकी बातों पर ध्यान दो। तुमने प्रभु को यह आश्वासन दिया कि तुम उसकी अपनी प्रजा होगे, जैसा कि उसने तुमसे कहा है, बशर्ते तुम उसकी सभी आज्ञाओं का पालन करो। उसने जितने राष्ट्र बनाए उन सबसे अधिक वह तुम्हें सम्मान, ख्याति तथा महिमा प्रदान करेगा और तुम प्रभु की पवित्र प्रजा होगे, जैसा कि उसने तुमसे कहा है। प्रभु की वाणी। प्रभु चाहता है कि हम उसकी संतान, उसके बेटे बेटियाँ अपने पिता के समान व्यवहार करें, माफ़ी दें, माफ़ी लें, पवित्रता का जीवन बिताएँ। इसलिए प्रभु हमें इस चालीसे की अवधि में निमंत्रण देता है, बुलाता है। आइए हम आज का अनुवाक्य पढ़ें।
धन्य है वे जो प्रभु की संहिता पर चलते हैं। धन्य है वे जो निर्दोष जीवन बिताते और प्रभु की संहिता के मार्ग पर चलते हैं। धन्य है वे जो उसकी आज्ञाओं का पालन करते और उन्हें हृदय से चाहते हैं। धन्य है वे जो प्रभु की संहिता पर चलते हैं। तूने अपने नियम इसलिए दिए कि हम उनका पूरा पूरा पालन करें। ओहो, मैं तेरी इच्छा पूरी करने में सदा ही दृढ़ बना रहूँ। धन्य है वे जो प्रभु की संहिता पर चलते हैं। यदि मैं तेरे पवित्र निर्णय जान जाऊँगा तो निष्कपट हृदय से तुझे धन्यवाद देता रहूँगा। मैं तेरे नियमों का पालन करता रहूँगा, तू मुझे कभी नहीं त्याग देता। धन्य है वे जो प्रभु की संहिता पर चलते हैं। जय घोष। अब उपयुक्त समय है, यही मुक्ति का दिन है। आइए हम प्रभु का सुसमाचार को सुने। संत मत्ती के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय 5 पद संख्या 43 से 48 तक। यीशु ने अपने शिष्यों से कहा, तुम लोगों ने सुना है कि कहा गया है, अपने पड़ोसी से प्रेम करो और अपने बैरी से बैर। परंतु मैं तुमसे कहता हूँ, अपने शत्रुओं से प्रेम करो और जो तुम पर अत्याचार करते हैं उनके लिए प्रार्थना करो। इससे तुम अपने स्वर्गीय पिता के संतान बन जाओगे, क्योंकि वह भले और बुरे दोनों पर अपना सूर्य उगाता है तथा धर्मी और अधर्मी दोनों पर पानी बरसाता है। यदि तुम उन्हीं से प्रेम रखते हो जो तुमसे प्रेम रखते हैं, तो पुरस्कार का दावा कैसे कर सकते हो? क्या नाकेदार भी ऐसा नहीं करते? और यदि तुम अपने भाइयों को ही नमस्कार करते हो तो कौन सा बड़ा काम करते हो? क्या गैर यहूदी भी ऐसा नहीं करते? इसलिए तुम पूर्ण बनो जैसे तुम्हारा स्वर्गीय पिता पूर्ण है। प्रभु की वाणी, ईश्वर को धन्यवाद। प्रभु क्रिस्त में प्यारे भाइयों बहनों, प्रभु का मूल मंत्र है आज के सुसमाचार के द्वारा पूर्णता, पूर्ण बनो जैसे स्वयं हमारा पिता पूर्ण है। उसके अंदर किसी प्रकार का अधूरापन नहीं है, अपूर्णता नहीं है, पूर्णता से भरपूर है। और हमारे अंदर अधूरापन इसलिए है, एक बात है मुख्य बात, हम लोग प्रभु के आदेश के अनुसार नहीं चलते। प्रभु का आदेश क्या है? सबसे प्यार करो, यहाँ तक कि दुश्मनों से प्यार करो, जो तुम्हें सताते हैं <coughs> उनके लिए प्रार्थना किया करो, जो तुमको किसी प्रकार का नुकसान करते हैं, दर्द देते हैं, चोट देते हैं, उनको अभिशाप देने मत जाओ, उनको आशीर्वाद दो, उन्हें क्षमा करो। ये बातें हैं। और इन सभी बातों को, इन सभी प्रभु के मूल्यों को, सिद्धांतों को जब मैं मेरे जीवन में एक्सरसाइज नहीं करता हूँ, तब मेरे अंदर अधूरापन बढ़ता जाएगा। एक एक गलती से अधूरापन बढ़ता जाएगा। प्रभु नहीं चाहता है कि हम प्रभु के रहते, प्रभु के संतान, उसके बेटे, उसकी बेटियाँ अधूरा जीवन जिएं, कुंठित जीवन जिएं, पापमय जीवन जिएं, बुराई में जकड़े रहें, बुराइयों का बोझ ढोते रहें। प्रभु नहीं चाहता है। इस बात से प्रभु प्रसन्न नहीं है। प्रभु चाहता है कि हम प्रभु जैसे पूर्णता की ओर निरंतर आगे बढ़ें। इसलिए हमें चालीसे की इस अवधि में विशेष रूप से परहेज करना है। गुस्से से परहेज, नफरत से परहेज, ईर्ष्या से परहेज, जलन की भेदभाव की भावनाओं से, बातों से परहेज, बदले की बातों से परहेज। और इन सभी बातों से हमें परहेज करने की ज़रूरत है। अगर हम किसी को अभिशाप देते हैं, अभिशाप से परहेज करते हुए आशीर्वाद, जो हमें सताते हैं, परेशान करते हैं, दुखी करते हैं, उनके लिए हम बदले की भावना ना सोचते हुए आशीर्वाद दें। और ऐसा करने से हम पूर्णता की उस रास्ते में आगे बढ़ेंगे। अन्यथा मेरे जीवन में अधूरापन, अधूरापन, खोखला, खाली, एम्प्टीनेस बढ़ता जाएगा। इसलिए प्रभु नहीं चाहता है। जब हमारे अंदर पूर्णता होगी, हम आशीष का कारण बनेंगे, दूसरों के लिए आशीष देने वाले बनेंगे, आशीषों को प्राप्त करने के लिए दूसरों के सामने एक माध्यम बनेंगे। इसलिए प्रभु चाहता है हम इस प्रकार से पूर्णता की ओर साधना करेंगे तो हमारे जीवन में प्रभु का वो अनुग्रह, प्रभु का प्यार, प्रभु की कृपा हमेशा बनी रहेगी। इसलिए प्रभु का निमंत्रण है पूर्ण बनने के लिए। और ये शब्द सुनने के लिए आसान है, सुनाने के लिए आसान है, लेकिन इस शब्द पर मनन चिंतन करेंगे, इस शब्द को अपने जीवन में लागू करने जाएँगे, बहुत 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 कठिन है। मान लो किसी ने आपका नाम खराब कर दिया, किसी ने आपके पीठ पीछे ऐसी ऐसी बातें फैलाई, तो आपका सारा नाम बहुत खराब हुआ सब जगह पर, कितना दुख होता है। और ऐसे परिवेश में उसको माफ करना, उसके लिए प्रार्थना करना, उसको आशीर्वाद देना इतना आसान नहीं है। जब हम हमारा ध्यान को प्रभु मसीह पर केंद्रित करेंगे, जो अपने आप में परिपूर्ण है, वहाँ से ताकत मिलेगी, तब संभव होगा। यानी कि इस प्रभु के वचन के अनुसार जीवन बिताने के लिए जबरदस्त हमें प्रभु की ताकत की जरूरत है। प्रभु की कौन सी ताकत? प्रभु के प्रेम से इतना हम भर जाएँ, इतना भर जाएँ कि हमारे अंदर किसी प्रकार की कमी ना रहे और हम उदारता से प्यार बांटें, अभिशाप के बदले आशीर्वाद बांटें। किसी ने हमारा नाम खराब कर दिया उसके लिए प्रार्थना बांटें, कोई हमसे नफरत करता है उसके लिए प्यार बांटें, कोई हमें माफ करने के लिए क्षमा नहीं, हम उनको माफ करें। ऐसा करने से हम अपने ईश्वर की संतान बन के जीवन बिताएँगे। ईश्वर के संतान ईश्वर के समान आचरण करती है और वह ईश्वर हम सबों का पिता यही चाहता है कि हम उसके संतान इस बात को ना बोलें। जैसे वो पिता भले बुरे दोनों पर सूर्य उगाता है, धर्मी अधर्मी दोनों पर पानी बरसाता है, तो हमें भी इस लक्ष्य को अपनाने की ज़रूरत है। कितना कठिन होगा भले बुरे पर दोनों पर बिना भेदभाव के, बिना पक्षपात के एक समान प्यार करना, आशीर्वाद देना, मदद करना, माफ़ी देना, सहायता करना कितना कठिन होगा। और इसके लिए प्रभु की ताकत, प्रभु का बल, प्रभु का प्रेम से हम भरपूर हो जाएँ तो हम ऐसा कर सकेंगे। इसलिए आइए भाइयों बहनों, हम प्रभु से प्रार्थना करें आज के दिन में कि प्रभु हमें अपने पवित्र प्यार से भर दें, ताकि हमारे दिल में इतना प्रभु का प्यार आए और उसी प्यार को हम बांटें। प्रभु की शांति फैलेगी, प्रभु का प्यार फैलेगा, प्रभु का राज्य का प्रचार प्रसार होगा, प्रभु का राज्य फैलेगा। आइए हम प्रार्थना करें। सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर, धन्यवाद देते हैं आज के चुनौती भरे वचनों के लिए। प्रभु, ये वचन बहुत ही चुनौती भरे हैं, बहुत ही कठिन हैं, लेकिन आप चाहते हैं कि हम आपके संतान, आपके बेटे और बेटियाँ आपके इस बातों को सुने, माने, उसके अनुसार आचरण करें, व्यवहार करें, माफ़ी दें, माफ़ी लें, क्षमा करें, दुश्मनों के लिए प्रार्थना करें, सबसे प्यार करें। आप यही चाहते हैं। प्रभु, आत्मा के द्वारा हमारी तैयारी कीजिए, हमारा निर्माण कीजिए, ताकि हम सक्षम हों ऐसी जीवन व्यतीत करने के लिए जो आप चाहते हैं। हम सक्षम हो और ऐसा जीवन व्यतीत करते हुए प्रभु आपके नाम की महिमा कर सकें। दुआ करते हैं उद्धारकर्ता यीशु मसीह के नाम से, आमीन।